Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। आज C Language में एक और अलग टाइप के पैटर्न को आज डिस्कस करने वाले हैं। तो इस पैटर्न को हम लोग कैसे बनाएंगे, पैटर्न आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। इस टाइप के पैटर्न को हम आखिर बनाएंगे कैसे, इसका लॉजिक क्या होगा, वो सारी बातें आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर कि हमारे पास प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है कि फाइव बाय फाइव के ब्लॉक में, जिसमें फाइव रोज और फाइव कॉलम्स हैं, इस फाइव बाय फाइव के ब्लॉक्स में हमें क्या करना है, पहले फर्स्ट रो में फोर स्पेसेस को प्रिंट करना है, उसके बाद में प्रिंट करना है वन। ठीक है, इसी टाइप से नेक्स्ट रो में जब आप आएंगे तो फिर आपको थ्री स्पेसेस प्रिंट करके प्रिंट करना है जीरो वन। इसी टाइप से नेक्स्ट रो में टू स्पेसेस के बाद आपको प्रिंट करना है जीरो वन जीरो। इसी टाइप से नेक्स्ट रो में आपको एक और स्पेस के बाद प्रिंट करना है वन जीरो वन जीरो और लास्ट में आपको प्रिंट करना है वन जीरो वन जीरो वन। ठीक है, तो ये तो है प्रॉब्लम। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या होगा, आपको यहाँ पर रो को कॉलम को हैंडल करना है, रोज की वैल्यूज को, कॉलम्स की वैल्यूज को, साथ में स्पेसेस की वैल्यूज को, और उसके साथ इसके अंदर जो वैल्यूज आप प्रिंट कर रहे हैं लाइक वन जीरो वन जो भी वैल्यूज हैं, इसको हम लोग किस तरीके से यूज करने वाले। तो देखते हैं इसका लॉजिक क्या है। इसका लॉजिक मैं आपको लिख करके समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं एज्यूम कर सकता हूँ ये मेरी रो नंबर वन है, ये रो नंबर टू है, ये रो नंबर थ्री है, ये रो नंबर फोर है और ये रो नंबर फाइव है। अब रो नंबर वन में क्या हो रहा है, पहले फोर स्पेसेस प्रिंट हो रहे हैं, फिर वन प्रिंट हो रहा है। इसी टाइप से रो नंबर टू में भी कुछ स्पेसेस के बाद दो कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं। रो नंबर थ्री में भी कुछ स्पेस के बाद में आपके थ्री कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं। रो नंबर फोर में एक स्पेस के बाद आपके फोर कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं और ऐसी रो नंबर फाइव के अंदर विदाउट स्पेस आपके कॉलम्स प्रिंट हो रहे हैं। तो देखिए रो तो फाइव है आपके पास, मैं क्या कर सकता हूँ, ऐसे ही लिख देता हूँ, आर की वैल्यू एक से शुरू होगी और कहाँ तक चलेंगे आप, पांच तक, यानी कि रो आपकी वन से फाइव टाइम तक चलेंगी। हर रो के अंदर कुछ काम होगा, क्या काम होगा, पहले तो आपका स्पेस प्रिंट होगा और बाद में आपके कॉलम की वैल्यू प्रिंट होने वाली है। तो देखिए स्पेस कैसे सेट करेंगे, तो अगर मैं कहता हूं कि रो नंबर एक में चार स्पेसेस आएंगे, फोर स्पेसेस, तो मैं ऐसा कर सकता हूं ना, S P equals to four, four से मैं शुरू करूंगा, कहां तक चलूंगा, आर टाइम तक, मतलब फोर से वन टाइम तक मुझे चलना है, फोर थ्री टू वन, आ गए फोर स्पेस। नेक्स्ट रो में जब आप आओगे, जब ये लूप वापस घूम के जब रो की वैल्यू टू हो जाएगी तो क्या करेगा, स्पेस कहाँ से शुरू होगा, फोर से टू टाइम्स तक। ऐसे ही जब रो की वैल्यू थ्री हो जाएगी तो फोर से थ्री, मतलब फोर और थ्री दो स्पेस। ऐसे ही आपके पास जब रो नंबर फोर हो जाएगी तो वापस लूप में जब आप आओगे तो एसपी कहाँ से शुरू होगा, फोर से फोर, यानी एक स्पेस। और ऐसे ही जब आप फाइव पे आओगे तो यहाँ तो क्योंकि एसपी स्टार्ट ही फोर से हो रहा है तो कंडीशन फॉल्स है, इसलिए लास्ट लाइन के अंदर आपका स्पेस प्रिंट नहीं होगा। ठीक है, तो ये समझ में आ गया होगा। इसमें होगा क्या, यहाँ पर आपके पास आपको ब्लैंक एक स्पेस प्रिंट करना है बस।
इसी टाइप से आपके पास नेक्स्ट काम है कॉलम का। कॉलम कहाँ से शुरू होगा? देखिए रो नंबर एक में एक से शुरू हुआ, रो नंबर दो में एक दो, दो स्पेसेस सॉरी दो आपके पास जो है वो नंबर से डिजिट से। ऐसी रो नंबर थ्री में एक से तीन, एक से चार, एक से पांच आप देख सकते हैं, मीन्स जितनी आपकी रो है उतने आपके कॉलम है। तो मैं लिख देता हूँ c equals to one, one से कहाँ तक चलना है आपको, आर टाइम तक। एक से एक, एक से दो, एक से तीन, एक से चार, एक से पाँच, वो तो डिजिट्स हैं जो आप प्रिंट कर रहे करने चाहते हैं, मीन्स वो एरिया बता रहा हूँ जहाँ आपको प्रिंट करना है। अब इस कॉलम्स के अंदर प्रिंट होगा क्या, तो क्या प्रिंट होने वाला है वो आपको देखना इंपॉर्टेंट है। परसेंटेज डी, क्योंकि नंबर है आपके पास वन जीरो वन जीरो नंबर ही तो है। अब इसके अंदर प्रिंट क्या करने वाले हैं, तो आप क्या प्रिंट करेंगे, मैं लिख देता हूँ परसेंटेज डी के बाद यहाँ पर मैं लिख दूंगा जो मेरे पास एक वेरिएबल ले लेता हूँ, जैसे एक वेरिएबल का नाम ले लेता हूँ आई, ठीक है। लॉजिक देखिए, लॉजिक क्या है, आई को मैं शुरू करता हूँ एक से, वन से शुरू करता हूँ। अगर मैं कहता हूँ आप इसको अगर अब देखेंगे तो क्या प्रिंट करेगा ये वन, अगर आई प्लस प्लस करता हूँ तो क्या प्रिंट करेगा वन, उसके बाद two three four five six seven eight nine ten ऐसे करते हुए वो फिफ्टीन तक प्रिंट कर देगा, ठीक है। अगर मैं ये करता हूँ I mod two, I mod two का मतलब क्या हो गया आपके पास कि जो आई की वैल्यू है अगर उसमें डिवाइड बाय टू किया जाए तो रिमाइंडर जो बचेगा वो प्रिंट कर दीजिए। जैसे जैसे एक में दो का भाग लगाऊंगा, पीछे क्या बचेगा आपके पास एक, दो में लगाएंगे तो जीरो, वापस तीन में करेंगे तो वापस से एक, मतलब जितने भी इवन नंबर्स हैं वहां सब तो क्या प्रिंट हो जाएंगे जीरो, और जितने भी ऑड नंबर है वहां सभी जगह प्रिंट हो जाएगा ये वन, ठीक है। तो इस टाइप से जो है वो अपना एक लॉजिक यहाँ पर सेट हुआ है। अब यहाँ पर जो है इस लॉजिक के बेस पे अब मुझे करना क्या है, आई की वैल्यू को इंक्रीज साथ में करना होगा, आई को प्लस प्लस, क्योंकि अभी जो है वन है, फिर टू करना है, three four five six seven eight, इस टाइप से हम आगे चलते जाएंगे। तो देखिए लॉजिक जो है फ्रेंड्स वो इतना ही है। इस लॉजिक के बेस पे क्या करना है हमें यहाँ पर अभी यूज करना है इसका कोड। तो इसका कोड क्या होगा, इसका कोड देखते हैं हम लोग। देखिए कोड के लिए क्या करना है, मैं जाके लिख दूंगा यहाँ पर hash include S T D I O dot H, ठीक है। एक हेडर फाइल को इंक्लूड करता हूँ मैं, फिर इसमें जाके लिख दूंगा इंटीजर मेन। तो देखिए मेन फंक्शन मेरा यहाँ पे शुरू हो गया। मेन फंक्शन की लास्ट लाइन पे जाके लिख दूंगा रिटर्न जीरो, ठीक है। और इसमें जितनी भी वेरिएबल्स चाहिए आप लिख दीजिए, जैसे एक रो चाहिए, एक कॉलम चाहिए, एक स्पेस चाहिए, एक आई चाहिए, और आई की वैल्यू शुरू कहाँ से करूंगा मैं, वन से, एक से लेकर के पंद्रह तक, फिफ्टीन तक अपन चलने वाले हैं। अब इसमें क्या करना है, मैं लिख देता हूँ फॉर, फॉर लूप चलाना पड़ेगा। पहले रो को शुरू करूंगा वन से फाइव और उसके बाद उस रो के लूप में आप कुछ काम करेंगे। तो देखिए मैं लिख देता हूँ r equals to one, r is less than equals to five, r plus plus, इस तरीके से, ठीक है। अब इस रो में क्या काम करने वाले हैं, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, एक तो स्पेस प्रिंट करना है, तो S P, S P equals to कहाँ से, फोर से, S P is greater than equals to R और एस पी आपका माइनस माइनस, ठीक है। इसमें क्या करना है आपको प्रिंट करना है, क्या प्रिंट करना है, एक ब्लैंक स्पेस, बस हो गया इसका काम खत्म। उसके बाद क्या करना है आपको, तो आप लिख देंगे फॉर सी, सी कहाँ से शुरू होगा, वन से, कहाँ तक चलेगा, c is less than और इक्वल्स टू आर है तब तक सी आपका प्लस प्लस।
ठीक है, एक दो तीन चार इस टाइप से, वन टू थ्री फोर। उसके बाद क्या करना है, इसे प्रिंट करना है। अब क्या प्रिंट करना है वो देख लीजिए, परसेंटेज डी करेंगे आप, किसकी वैल्यू को करना है, आई मॉड टू की वैल्यू को, इस तरीके से, ठीक है। और फिर उसके बाद में क्या करना है आपको, यहाँ पर आई की वैल्यू को प्लस प्लस। तो क्योंकि अब देखिए मल्टी लाइन का कोड हो गया है, इसलिए मैं यहाँ पर जो है करली ब्रैकेट्स लगाने वाला हूँ, क्योंकि सिंगल लाइन का जब कोड होता है, जैसे आप देख रहे हैं अभी भी और पहले भी मैंने कई बार जो है वो करली ब्रैकेट्स नहीं लगा रखा है। जब मल्टी लाइन का कोड होता है, एक से ज़्यादा लाइन का कोड है, तो आप करली ब्रैकेट्स लगाइए, अदरवाइज आप चाहे तो इसको इग्नोर कर सकते हैं, ऑप्शनल है। जैसे इस वाली लाइन के अंदर ऑप्शनल था, है ना, सिंगल लाइन है तो मैंने नहीं लगाया, या डबल लाइन हो गई तो आपको लगाना पड़ा। इसी टाइप से जब आपके जो भी है लाइक वन या जो भी जीरो वन जो भी आपके नंबर्स हैं वो जब रो कंप्लीट हो जाती है तो हम क्या चाहते हैं वहाँ पर एक न्यू लाइन लेना, तो क्या लिख दूंगा प्रिंट एफ स्लैश एन, ठीक है। तो जैसे ही आप इस लूप से बाहर आए थे कॉलम वाले से, मैंने बाहर आते क्या कर दिया, यहाँ पर एक न्यू लाइन ले ली है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स जो है मेरे पास मेरा कोड और साथ में लॉजिक जो है वो कंप्लीट हो गया। आप चाहें तो इसको एक बार एग्जीक्यूट कर सकते हैं, कोड आपको सामने दिख रहा है, उस कोड को और ये जो लॉजिक है, लॉजिक के बेस पे अपन ने कोड को बनाया था। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसको F11 करता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर कि आपका जो कोड है वो बिल्कुल आपके सामने है, ठीक है। इस टाइप से आपका आउटपुट आ चुका है, आउटपुट वैसे है जैसा हमने बात करी थी। तो इस तरीके से हमने आज एक और नए टाइप के पैटर्न को डिस्कस किया है, कंप्लीट किया है। ऐसे ही आगे के वीडियोस में भी हम लोग और अलग-अलग टाइप के पैटर्न को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।